तेलंगाना में हल्दी की सबसे प्रमुक व्यापारिक मंडी निजामाबाद में नए माल की आवक का सीजन आरंब होने से कारोबारियों में हलचल बढ़ने लगी है। पिछले दिन निजामाबाद के भाजपा सांसद ने क्रिशी उपज मंडी में एक मीटिंग के बाद हल्दी के उतपाद को एवं व्यापारियों के साथ बातचीत करते हुए कहा कि वर्तमान समय में देश से करीब 1600 करोड रुपए मूले की हल्दी का सालाना निर्यात हो रहा है जबकि केंद्र सरकार ने वर्ष 2030 तक इसे चार गोना 400 प्रतिशत बढ़ा कर 6400 करोड रुपए पर पहुँचने का महत्वा कांक्षी लक्षे नियत किया है निजामाबाद की क्रिशी उपज मंडी में हल्दी के उतपादकों, व्यापारियों, कमीशन एजेंटों, खरीदारों एवं अधिकारियों की एक बैठक को संबोधित करते हुए सांसद ने कहा कि देश से हल्दी के निर्यात में अच्छी बड़ोत्तरी हो रही है चालू सीजन से ही राष्ट्रिय हल्दी बोर्ड भी क्रियाशील हो जाएगा जिससे यह सुनिश्चित हो सकेगा कि बुनियादी धांचागत सुविधाओं के विकास्विस्तार की गती तेज होगी ताकि हल्दी के उतपादकों को इसकी खेती से लेकर इसके निर्यात तक के के लिए सभी आवशक एवं संभव सहायता उपलब्ध करवाई जा सके सांसद के अनुसार केंद्र सरकार किसानों की सुविधास हायता के लिए आदर्श बुनियादी धांचा तयार करने हेतू 200 करोड रुपए खर्च करने की योजना बना रही है किसानों को हल्दी की खेत का मूल्य सुनिश्चित किया जाएगा जबकि अगले सीजन से उसे 20,000 रुपए प्रती क्विंटल का दाम मिलेगा जो आगामी वर्षों में बढ़ते हुए 25,000 रुपए प्रती क्विंटल तक पहुंच सकता है इससे किसानों को हल्दी का उत्पादन बढ़ाने का बहतर प प्रत्साहन प्राप्थ होगा ब्यूरो रिपोर्ट मार्कित ताइम्स टीवी